हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपने इस यूट्यूब चैनल पे मैं आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं gazetted post and its benefits के बारे में। तो बेसिकली इस वीडियो में हम gazetted post और Non gazetted post के बीच में थोड़ा जो Basic डिफरेंसेस हैं उनके बारे में जानेंगे और साथ ही साथ में ये भी डिस्कस करेंगे कि gazetted post होने से आपको बेनिफिट क्या होता है, कुछ स्पेशल पावर अगर होती है तो वो कौन सी होती है। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। तो सबसे पहले अगर बात करें दोस्तों तो हम बात करेंगे कि appointment and transfer and posting. Appointment and transfer posting जो होता है वो किसी भी gazetted और Non gazetted का, तो उसमें क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पे जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि जो gazetted officer का appointment होगा वो कैसे होगा, बाय द प्रेसिडेंट और बाय गवर्नर ऑफ State. अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय होने जा रहे हैं, gazetted officer होने जा रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो प्रेसिडेंट के द्वारा आपका appointment किया जाएगा। या फिर अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में ही, सॉरी State गवर्नमेंट में gazetted officer होने जा रहे हैं तो गवर्नर के द्वारा आपका appointment होगा। मतलब बीच के जो आपके डिपार्टमेंट हेड होंगे या कुछ होंगे उनकी संस्तुति से हो सकता है, लेकिन उनके द्वारा अकेले नहीं हो सकता। वो आपका ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं कर सकते। उनकी ट्रांसफर, आपकी ट्रांसफर यानी gazetted officer की ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए हमेशा रिक्वायरमेंट होती है कि गवर्नर से साइन लेटर आए या फिर प्रेसिडेंट से साइन लेटर आएगा और उसको गैजेट्स में notified through gazette of India और State. अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के तो जो भारत का राजपत्र है उसमें इसको नोटिफाइड किया जाएगा किया जाएगा कि इन इन ऑफिसर्स की नियुक्ति कर दी गई है या इन इन ऑफिसर्स को ट्रांसफ़र कर दिया गया है यहाँ से वहाँ। या फिर इस जो राज्य का राजपत्र है, अगर आप State गवर्नमेंट एम्प्लॉई है तो फिर उस उस पब्लिकेशंस में, उस गैजेट में ये चीज़ आएगी। तो गैजेट में पब्लिश करना जरूरी है, हमारी नियुक्ति हो चाहे प्रमोशन के थ्रू gazetted officer बने हो, जब भी gazetted officer आप बनेंगे तो आपकी जो appointment हो रहा है और प्रमोशन हो रहा है, ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो रही है, सब गैजेट में पब्लिश होगा। और साथ ही साथ में अगर आप State गवर्नमेंट के हैं तो गवर्नर के साइन के द्वारा, अदरवाइज प्रेसिडेंट के साइन के द्वारा ही आपका ट्रांसफ़र होगा, डिपार्टमेंट के हेड के द्वारा नहीं हो सकता। और ज्वाइनिंग के लिए भी जैसे नॉर्मल डिपार्टमेंट में जो Non gazetted post होती हैं, अब यहाँ पे हम नॉन गैजेट की बात कर रहे हैं, तो उसमें क्या होता है, डिपार्टमेंट हेड या डिपार्टमेंट में जो भी जिसके पास भी अथॉरिटी होती है उनके साइन से आपके पास ज्वाइनिंग लेटर आ जाता है और आप आप ज्वाइन भी कर लेते हैं जॉब। जैसे अगर मान लीजिए केंद्रीय विद्यालय की बात करूं तो जिस भी रीजन जिस भी रीजनल ऑफिस में आपको ज्वाइन करना होता है, आरओ बोलते हैं, रीजनल ऑफिस में आपको ज्वाइन कराना है, उस रीजनल ऑफिस के डीसी डेप्यूटी कमिश्नर के द्वारा साइन करके अगर आपके पास ज्वाइनिंग लेटर पहुंच जाता है और आप उसी लेटर के आधार पर ज्वाइनिंग कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको ज्वाइनिंग लेटर जो होगा वो गवर्नर के द्वारा साइन होके या फिर अगर सेम वही बात कि प्रेसिडेंट के द्वारा साइन करके ही आने वाला है।
अब दूसरे पॉइंट पे हम बात करेंगे दोस्तों कि who are gazetted officers. तो ये हंड्रेड परसेंट नहीं होता कि सभी जो मतलब नॉर्मली मैं बता रहा हूँ, मेजॉरिटी या मोस्ट प्रोबेबली की बात रहेगी। जैसे all group A employees on और above sixty six hundred grade pay, GP means grade pay, ऐसे सभी एम्प्लॉय जिनका ग्रेड पे सिक्सटी सिक्स हंड्रेड है, छाछठ सौ या उसके ऊपर है, वो सभी ग्रुप ए एम्प्लॉय होते हैं। और उनका जो वो सभी मैक्सिमम अगर वो स्टेट गवर्नमेंट के डायरेक्ट हैं या सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्ट एम्प्लॉयज़ हैं तो फिर वो Gazetted officer होंगे, नॉर्मली होते हैं या ये होंगे। लेकिन एक्चुअली होता क्या है, जैसे हम लोगों ने सुना है पीएसयू, हम चूँकि इंजीनियर्स हैं तो हम मैक्सिमम लोगों ने पीएसयू जरूर पीएसयू जानते हैं, या फिर ऑटोनोमस बॉडीज होती हैं कुछ। जैसे मैं बात करूं अगर केंद्रीय विद्यालय संगठन की, तो केवीएस सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब नहीं होती, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आने वाली एक ऑटोनोमस बॉडी है, जैसे पीएसयू होता है। इसमें क्या होता है तो केवीएस के प्रिंसिपल जो होते हैं लेवल ट्वेल्व के होते हैं, लेकिन वो Gazetted officer नहीं होते। और उसी टाइम पे अगर आप स्टेट की बात करें तो स्टेट में आप देखेंगे कि हमारे पास जो जीआईसी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज है उसके प्रिंसिपल जो होते हैं वो भी सेम लेवल पे होंगे, लेकिन वो क्या होते हैं, Gazetted होते हैं। तो अगर आप स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्ट एम्प्लॉई हैं तो फिर आप अगर छाछठ सौ ग्रेड पे या उसके ऊपर की पोस्ट पे हैं, यानी लेवल इलेवन या उसके ऊपर की पोस्ट पे, तो आप ग्रुप ए के एम्प्लॉय होंगे और आप Gazetted होंगे। लेकिन अगर आप डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के न होकर किसी ऑटोनोमस बॉडी के हैं जो कि स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आता है, जैसे पीएसयू हो गए, चाहे केवीएस हो गया, चाहे नवोदय हो गया, तो उसमें आप होंगे कि नहीं ये अलग से नोटिफाई करना पड़ता है, उससे आप क्लियरली नहीं कह सकते कि होंगे ही होंगे। तो पहला तो ये हो गया कि ग्रुप ए के सारे एम्प्लॉइज जो कि छाछठ सौ ग्रेड पे या उससे ऊपर के हैं वो Gazetted officer होते हैं। हाँ, डायरेक्ट मतलब सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय होने चाहिए। दूसरा, सम ग्रुप बी एम्प्लॉइज, कुछ ग्रुप बी एम्प्लॉइज भी होते हैं जो छाछठ सौ ग्रेड पे से नीचे होते हैं लेकिन वो Gazetted होते हैं। तो ये भी है कि कुछ तो ग्रुप बी एम्प्लॉय Gazetted होते हैं, सभी ग्रुप बी एम्प्लॉयज Gazetted नहीं होते, लेकिन ग्रुप ए सभी एम्प्लॉय ही Gazetted होते हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें कुछ पावर्स ऑफ Gazetted ऑफिसर्स की, कि क्या-क्या पावर्स होती हैं, तो आप देखेंगे कि सबसे पहला जो पावर होता है can certify the authenticity of a document, यानी अटेस्ट करते हैं ना, जैसे कि अभी अभी यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक में ही आप देखेंगे कि दो फोटो जो है हम लोगों को Gazetted officer से फोटो प्रमाणित कराना था, अटेस्ट कराना था। तो इनके पास एक पावर हो जाती है और उनको एक सील मिलती है फ्रॉम गवर्नर ऑफ स्टेट और from president of India.
फिर वही डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट गवर्नमेंट में है कि सेंट्रल गवर्नमेंट में है। तो एक उनके द्वारा ऑथराइज्ड एक सील आपको मिलेगा और उस सील के थ्रू आप किसी भी डॉक्यूमेंट की ऑथेंटिसिटी को बता सकते हैं। तो ये सर्टिफाई कर सकते हैं, can certify the authenticity of document. कोई डॉक्यूमेंट है तो उसकी ऑथेंटिसिटी को आप, ये लगभग सभी gazetted officer, चाहे ग्रुप बी का हो चाहे ग्रुप ए का हो, वो किसी डॉक्यूमेंट को प्रमाणित कर सकता है, चाहे हाई स्कूल का सर्टिफिकेट हो, चाहे आपका बर्थ सर्टिफिकेट हो, चाहे आपका फोटो हो, उनको प्रमाणित करने की उनके पास पावर होती है। वो इस सील का यूज करके जो गवर्नर के थ्रू उनको मिलेगा, यहाँ पे हम स्टेट गवर्नमेंट की बात करते हैं, गवर्नर के थ्रू मिलेगा, उसका यूज करके उसको सर्टिफाई कर सकते हैं। और दूसरा नंबर पे जो, अच्छा ध्यान रखिएगा, जो पहला पावर मैंने बताया सर्टिफिकेशन का या अटेस्टेशन का, वो सभी gazetted officer के पास होते हैं। लेकिन आगे के भी कुछ पावर्स होते हैं, जैसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाना, ये ग्रुप ए gazetted ऑफिसर्स के पास होते हैं। उसमें कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपका सभी gazetted officer नहीं बना सकते। हाँ, फोटो कॉपीज को अटेस्ट कर सकते हैं, आपके डॉक्यूमेंट को अटेस्ट कर सकते हैं, लेकिन कैरेक्टर सर्टिफिकेट ये नहीं बता सकते, सभी लोग नहीं बता सकते। कुछ gazetted ऑफिसर्स के पास ये पावर होती है। कुछ पावर्स और होती है, जैसा कि बताते हैं कि अगर सिटीजन, जो सिटीजनशिप का अगर आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो कुछ लोग, जैसे वो डीएम, एसडीएम या सिविल सर्विसेज में के उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में जो लोग हैं उनके पास ये सब होता है। पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए या पासपोर्ट के लिए अगर कोई डॉक्यूमेंट की कमी है आपके पास, उसका सर्टिफाइड करना है तो उससे रिलेटेड भी ग्रुप ए के कुछ पर्टिकुलर पोस्ट पे बैठे लोगों के पास ही पावर होती है। लेकिन जो नॉर्मल पावर सब में होती है, चाहे वो ग्रुप बी के हो चाहे ग्रुप ए के हैं, वो ये होती है अटेस्टेशन करना, किसी को अटेस्ट, किसी डॉक्यूमेंट को अटेस्ट करना। अब दोस्तों बात आती है कि चूंकि हम लोग इस चैनल पे बेसिकली अभी कुछ दिनों से डेडिकेटेड वीडियोस जो बना रहे हैं वो है कि polytechniclecturer के बारे में। तो अब हम यहाँ पे जानेंगे कि क्या polytechniclecturer की पोस्ट जो है वो gazetted post है या नहीं है, ग्रुप ए है या नहीं है, एस और नो करके मैंने ये लिखा हुआ है। यानी इसमें आपको बताना है कि क्या जो polytechniclecturer सपोज करिए एक तो 14-15 में आई थी, एक उससे पहले एक 12-13 में भी ये पोस्ट एडवर्टाइज की गई थी, और उसके बाद अभी जो रिसेंट रिक्रूटमेंट चल रहा है वो 2021 में जो वैकेंसी आई थी उसका रिक्रूटमेंट चल रहा है। कई सारे लोगों के इंटरव्यूज भी हो गए, कई लोगों के रिजल्ट भी डिक्लेयर हो गए। तो उसमें जो polytechniclecturer बनेगा क्या वो gazetted post होगा? ये मेरी तरफ से आप लोग के लिए क्वेश्चन है, आप लोग जरूर इसको फाइंड आउट करें और अपना सजेशंस जो भी आपको लगता है और अगर हो सके तो एक्सप्लेनेशन के साथ कमेंट बॉक्स में आप डालें। आ, मैं भी जल्द ही इस पे एक वीडियो बनाऊंगा कि कौन सी पोस्ट gazetted है, कौन सी पोस्ट gazetted नहीं है, आ, और तर्कों के साथ कि ये, ये कारण है जिसके कारण से ये gazetted है, जिसके कारण से ये gazetted नहीं है।
एक और बात बताना चाहूँगा दोस्तों कि gazetted post और Non Gazetted post की Joining process में भी थोड़ा डिफरेंस होता है। अगर मान लीजिए इसमें एक पोस्ट चौदह पंद्रह वाला Gazetted है और 2021 वाला Gazetted नहीं है, तो Non Gazetted post की ज्वाइनिंग और Gazetted post की जो Joining process होगा उनमें थोड़ा सा डिफरेंस होगा। क्या डिफरेंस होगा उसके बारे में भी बात करेंगे कभी नेक्स्ट वीडियोज़ में। अभी के लिए मैं आपसे यही राय जानना चाहता हूँ कि क्या polytechniclecturer का जो रिक्रूटमेंट हो रहा है वो पोस्ट Gazetted है या नहीं है। बाकी Gazetted और Non Gazetted के बारे में मुझे लगता है कि हम लोग पूरा ही देख लिए कि एक Basic सा आइडिया हमको लग गया है कि कौन से लोग Gazetted होते हैं। Gazetted होते हैं तो उनका जो गैजेट में पब्लिश होता है, चाहे ज्वाइनिंग हो, चाहे appointment हो, चाहे ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो, चाहे प्रमोशन हो, ये सब गैजेट में पब्लिश होगा। और उनके पास एक स्पेशल मुहर होती है। उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग हमेशा गवर्न गवर्नर या प्रेसिडेंट के द्वारा ही किया जा सकता है। और साथ ही साथ में उनके पास कुछ स्पेशल पावर भी होती है जिनके बारे में हमने एक एक करके देखा। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो एक बार फिर से कहूँगा कि इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching this video.